नमस्कार, Financial With Gopi Krishna में आपका स्वागत है, जिसमें होती है म्यूचुअल फंड की बात आपके साथ हिंदी में, वो भी साधारण भाषा में। देखिए, एक कहावत है या किसी ने कहा भी है कि हम जितना भी पैसा कमाते हैं उसका कुछ हिस्सा अपने पास भी रखना चाहिए, जिससे कि रिटायरमेंट के बाद की हमारी, जब हम सेवानिवृत्त हुई या काम करने के लायक ना बचे तो हमारी बची हुई ज़िंदगी थोड़ा आसानी से गुजर सके। तो इस तरह की उसमें पैसा इन्वेस्टमेंट करने के लिए एक सबसे अच्छा ऑप्शन म्यूचुअल फंड भी है। म्यूचुअल फंड के अलावा और भी कई ऑप्शंस हैं, लेकिन म्यूचुअल फंड भी सबसे अच्छा ऑप्शन उपलब्ध है मार्केट में। तो आज हम इसी में चर्चा करेंगे कि म्यूचुअल फंड में कैसे इन्वेस्टमेंट करें और करें तो ये म्यूचुअल फंड कैसे काम करता है। हम फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में भी पैसा रखते हैं, वहाँ से भी तुमको ब्याज मिलता है। हम क्यों रखें म्यूचुअल फंड में? अगर रखें तो हमारी समझ में आ गया चलो ठीक है, लेकिन कैसे काम करता है? जब मुझे मालूम ही नहीं कि इसका काम कैसे करता है म्यूचुअल फंड, तो हम क्यों लगावें, कैसे लगाएं पैसा, कहाँ जा कर के लगावें, किसको दे दें। आज इन्हीं सब विषयों पे चर्चा की जाएगी। देखिए, म्यूचुअल फंड में जैसा नाम से ही स्पष्ट है, म्यूचुअल का मतलब आपसी, फंड्स का मतलब धन। हम सब लोगों का ही धन जो है, एक तरह से आप ये समझ लीजिए कोई एक तालाब बनाया जाए, उसी में जा कर के सभी लोग अप, जिसका जिस जितनी हैसियत है उतना पानी डालना शुरू कर दें, भरना शुरू कर दें, और फिर किसी प्रोफेशनल्स को ये काम दे दिया जाए कि उससे पानी निकाल करके जो जहाँ पे ज़्यादा पैसा मिले, ज़्यादा ज़्यादा धन मिले बेचने में, वहाँ पे उसको बेच दिया जाए। आज के समय में ये भी काम एक बढ़िया है। कई लोग जो क्या करते हैं, पानी बेचने वाला काम शुरू कर दिए कि जो है डिजिटल वाटर बेच रहे हैं। कहीं पे भी जाइए, रेलवे स्टेशन, एयरपोर्ट पे आपको जो है मिल जाएगा। उसी तरह से म्यूचुअल फंड में भी क्या होता है कि म्यूचुअल फंड में तालाब आप एएमसी को मान सकते हैं, असेट मैनेजमेंट कंपनी। जितने भी इन्वेस्टर्स हमारे जैसे आप जैसे निवेशक होते हैं, वो सबसे पहले म्यूचुअल फंड कंपनी सेलेक्ट करते हैं, या उनके जो एडवाइज़र होते हैं, या अपना डायरेक्ट जा कर के सेलेक्ट करते हैं हमको किस म्यूचुअल फंड में पैसा लगाना है। और एक म्यूचुअल फंड कंपनी में भी कई अलग अलग तरह की स्कीम्स होती हैं, जैसे लार्ज कैप हो गया, मिड कैप हो गया, स्मॉल कैप हो गया, डेट फंड्स में जो है हाइब्रिड फंड्स हो गया। हाइब्रिड दोनों तरह के होते हैं, डेट फंड्स डेप्ट ओरिएंटेड और जो है इक्विटी ओरिएंटेड।
लो ड्यूरेशन फंड हो गए, क्रेडिट रिस्क फंड हो गए, इस तरह के बहुत लंबी एक वैरायटी होती, तीस चालीस पचास साठ अलग अलग उसमें होते हैं। इधर सेबी का एक रेगुलेशन ये आया है कि एक कंपनी के पास एक ही स्कीम होगी, ये नहीं कि स्मॉल कैप के अलग अलग नाम से अलग कई स्कीम रख ली, ऐसा नहीं कर सकते हम, एक ही होगी। मान लीजिए हमने सेलेक्ट किया कि, या आपने सेलेक्ट किया कि हमको जो है एबीसी कंपनी के जो है स्मॉल कैप में पैसा लगाना है, पच्चीस साल तीस साल के लिए पैसा लगाना है। तो आपने क्या किया, सबसे पहले अपना पैसा जो है म्यूचुअल फंड कंपनी का जो स्मॉल कैप फंड का जो है अकाउंट होगा उसमें जमा करेंगे, चेक के द्वारा इन्वेस्टमेंट करेंगे, चेक करें या नेट बैंकिंग ट्रांसफ़र करें, कैश नहीं चलेगा, इस पर भी आप अभी आते हैं, जमा करेंगे। फिर उस एएमसी में फंड मैनेजर्स भी होंगे जिनका काम ही होगा कि स्टॉक्स को सेलेक्ट करें, किस स्टॉक में पैसा लगाया जाए। म्यूचुअल फंड स्टॉक या बॉन्ड्स में ही पैसा लगाएगा, और जितने भी म्यूचुअल फंड्स होते हैं उनके लिए इंस्ट्रक्शंस भी होते हैं कि इतने परसेंट आपको डेट फंड्स में रखना, इतना जो है आपको इक्विटी में रखना है, अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से उनको रखना होता है। तो वो अपने हिसाब से उनकी रिसर्च टीम होती है, सेलेक्ट करके अलग अलग जगह पैसा लगाते, स्टॉक्स में लगाते। फिर स्टॉक से जो है जब कोई कहता है कि जो है हमको पैसा निकालना है, तो प्रॉफिट के हिसाब से जो होता म्यूचुअल फंड कंपनी या जो है उनके पास कैश होता है उससे पैसा दे देते। अब मान लीजिए एक कम फंड मैनेजर ने जो है बीस स्टॉक लिए, उन्होंने टोटल ट्वेंटी स्टॉक्स जो है परचेज कर रखे हैं, क्योंकि सेबी ने यह भी कर रखा कि एक स्टॉक में आप पाँच परसेंट से ज़्यादा नहीं लगा सकते हैं। ऐसे बहुत ज़्यादा रेस्ट्रिक्शंस कर रखे हैं कि जो फंड मैनेजर, जो स्पॉन्सर्स या ट्रस्टी है, उसका भी इतने परसेंट पैसा उसमें लगा होना चाहिए कि अगर आपका म्यूचुअल फंड डूब जाए तो ट्रस्ट, जब आपका पैसा डूबेगा तो आपको भी दर्द होगा ना। ऐसे चलो इन्वेस्टर्स का पैसा डूब गया, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन अब ये हो गया कि ट्रस्टी को भी अपना पैसा लगाना होगा, परसेंटेज अलग अलग डिसाइड होता है। फिर उन स्टॉक्स में जो रिटर्न्स आते हैं उसी के हिसाब से हमारे म्यूचुअल फंड्स की वैल्यू बढ़ती रहती है या घटती रहती है। अगर स्टॉक्स अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं तो रिटर्न अच्छे आते हैं, अगर स्टॉक नहीं अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं तो रिटर्न निगेटिव होते हैं। कभी-कभी आप देखेंगे कि इंडेक्स म्यूचुअल फंड कंपनीज में जितनी भी वो होते हैं उनका एक बेंचमार्क भी डिसाइड कर लिया जाता है, जिससे कि सभी इन्वेस्टर्स अपना रिटर्न कंपेयर कर सकते हैं। उसको बोलते हैं बेंचमार्क। ये म्यूचुअल फंड कंपनी या जो स्कीम में ड्राफ्ट भेजते हैं, पहले ही उनको डिसाइड करना होता है कि हम किस इंडेक्स को फॉलो करेंगे, हमारा बेंचमार्क क्या होगा। जैसे बीएसई का इंडेक्स सेंसेक्स हो गया, निफ्टी जो है आपका एनएससी हो गया, इसी तरह से बहुत से होते हैं, तो उनको जो है बेंचमार्क। फिर ये देखा जाता है कि इस फंड का रिटर्न जो इनका बेंचमार्क है उससे ज़्यादा दे रहा है या कम दे रहा है। अगर उससे अच्छा दे रहा तो उसी में पैसा लगाना सही होता है। जो अपने इंडेक्स से ही कम, बेंचमार्क से ही कम रिटर्न दे रहा तो उसमें पैसा नहीं लगाना चाहिए। इसके बाद लोग जो है इसी तरह से इन्वेस्टमेंट चलते रहते हैं। म्यूचुअल फंड का यही काम होता है, इन्वेस्टर से पैसा लो, स्टॉक मार्केट में लगाइए, रिटर्न जनरेट करिए और जब इन्वेस्टर को ज़रूरत हो तो उसको पैसा दे दीजिए। आपके जो एक्सपेंसेस चार्जेज हैं, आपका मतलब म्यूचुअल फंड कंपनीज के, क्योंकि जब उनके पास प्रोफेशनल्स और सारी चीज़ें जो है काम करेंगे तो उनको फीस भी चाहिए होगी, सैलरी भी देनी होगी, तो बहुत लिमिटेड जो है इसमें then म्यूचुअल फंड जो है अपने रेकरिंग चार्जेज जो है चार्ज कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि 20% 25% करें, ऐसा नहीं है। और जो भी चार्ज करेंगे वो डिवाइडेड बाई 365 उतना पर डे के हिसाब से होगा जो एयूम होगा। अब ये तो चलो समझ में आ गया कि हम म्यूचुअल फंड इस तरह से काम करता है। अब हम इसमें पैसा कैसे लगावें, क्या करें? किसी दुकानदार के पास चले जाएं, किसी एजेंट के पास चले जाएं। तो म्यूचुअल फंड कंपनीज ने सबसे पहले सेबी ने कहा है, सेबी ने ये सारा काम मैनेज करने के लिए एक कम organisation AMFI, association of mutual fund India, ये उसके बिहाफ पे काम करती। म्यूचुअल फंड सिर्फ वही लोग जो है मार्केट में सेल कर सकते हैं या एडवाइस कर सकते हैं जिनके पास एम्फी में रजिस्ट्रेशन नंबर है, एग्ज़ाम पास किया, ट्रेनिंग की, वही लोग कर सकते हैं। ऐसा नहीं किसी पान वाले दुकान पे गए, मेडिकल स्टोर वाले बैठा हुआ है, फाइनेंशियल सेक्टर्स की जानकारी उसने आपको बता दिया कि जा कर के लगा दिया, आप जा कर के डायरेक्ट लगा सकते हैं, लेकिन ये आपका अपना रिस्क है। अब कई लोग पूछते हैं कि डायरेक्ट और रेगुलर प्लान में तो बहुत अंतर होता है। डायरेक्ट में हमारा कोई खर्चा नहीं होता है और रेगुलर में जो है एजेंट को कमीशन मिलता है। पहली चीज़, म्यूचुअल फंड कंपनी या म्यूचुअल फंड बेचने के लिए कोई एजेंट नहीं होता है। एजेंट का मतलब होता है कि एक आदमी सिर्फ एक ही कंपनी के लिए काम करेगा। यहाँ पे म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर्स मिलेंगे। अब सेबी एक जो है नया कॉन्सेप्ट और लेकर के आई है, R I A, registered investment advisers.
उनसे आप एडवाइस भी ले सकते हैं, फीस दे करके अपना पोर्टफोलियो भी चेक करा सकते हैं, उसके बाद ही अपना इन्वेस्टमेंट करें। ऐसे होता, देखिए जो जिसका काम है वही अच्छी तरह से कर लेगा। आप सोचते हैं कि हमने चलो एक परसेंट आधा परसेंट अपना बचा लिया, लेकिन इसके साथ साथ आप कुछ काम भी कर रहे होंगे, कहीं जॉब कर रहे होंगे, तो उसकी क्या वैल्यू है उस टाइम की, थोड़ा उससे कंपेयर करिए, फिर देखिए कि क्या आपके लिए चीप पड़ रहा है। अब इन्वेस्टमेंट कैसे शुरू किया जाए? म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करने के लिए सबसे पहले आपकी KYC बनी होनी चाहिए, क्योंकि म्यूचुअल फंड बिना KYC के कभी भी इन्वेस्टमेंट नहीं लेते हैं और इन्वेस्टमेंट कैश में भी नहीं लेंगे। कि आप सोचें कि हम जा कर के 10 लाख रुपए लगाना है, जा कर के किसी म्यूचुअल फंड कंपनी में ऐसे अपना नाम बतावें और देख करके लगा दें, नहीं लगा सकते। सबसे पहले आपको अपनी KYC बनानी होगी, नो योर क्लाइंट्स। वो आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कैसे बनाएंगे, म्यूचुअल फंड कंपनी में जा कर के बनाएंगे, ऑनलाइन बनाएंगे, या किसी ऐसी बैंक की शाखा में जाएंगे जो म्यूचुअल फंड कंपनी का म्यूचुअल फंड का काम करने के लिए अधिकृत है, या किसी वित्तीय सलाहकार के पास जाएंगे, म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर से। ये आपके ऊपर निर्भर है कि आप कहाँ पे जा रहे हैं, किसको पसंद कर रहे हैं, किसकी सर्विसेज मिल रही हैं, ये आपके ऊपर निर्भर। जब आपकी KYC बन जाएगी तब आप अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अब सवाल ये उठता है कि हमको इन्वेस्टमेंट जो है डायरेक्ट करना चाहिए या रेगुलर प्लान में करना चाहिए। देखिए दोनों के अपने अपने बेनिफिट्स होते हैं। डायरेक्ट प्लान आपके चीप जरूर होते हैं, लेकिन अगर जरा सा भी आप उसमें नहीं ध्यान दे पाएँ, आज के समय में हो सकता है फ्री हो, आगे ना ध्यान दे पाएँ तो हो सकता है आपका लॉस हो जाए। तो इसके लिए आप किसी ना किसी प्रोफेशनल की सर्विसेज जरूर लीजिएगा, जिससे कि आपके रिटर्न बनते रहें। तो आज हम लोगों का सिर्फ यही चर्चा की कि म्यूचुअल फंड किस तरह से काम करता है और कैसे इन्वेस्टमेंट करें। चैनल को सपोर्ट करने के लिए जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचता रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।